इस अब पढ़ेंगे ऑप्टिक से रिलेटिट बहुत इंपॉर्टन टर्म के बारे में जिसका नाम है कोहरेंट सोर्सिस वाट दूए करना है और बहुत ही अच्छी ब्राइट और डार्क फ्रिंजिस आपस में वह कोहरेंट सोर्सिस से आनी चाहिए कोई भी दो light waves ऐसी ही आपस में सुपरिम्पोर्ज नहीं हो जाती उनके बीच में कुछ खास properties का मिलना जरूरी है तो students current sources क्या होते है current sources of light वो sources of light होते हैं जो लगातार हमें same frequency, same wavelength, same amplitude और सबसे important बात zero phase difference या फिर constant phase difference वाली light waves हमें देते हैं या emit करते हैं तो students पहले सबस्क्राइब देखते है current sources की definition के अगर आपको एक्जाम में आता है what do you mean by current sources of light two sources are set to be current if they continuously emit light waves of same wavelength, same frequency, same amplitude having zero or constant phase difference current sources of light वो sources of light होते हैं जो हमें लगातार same wavelength, same frequency, same amplitude और ऐसी light waves देते हैं जिनके बीच में phase difference या तो zero हो अगर phase difference है भी तो वो constant रहे तो यह sources of light खेला जाएंगे current sources of light student diagram के तो सबस्क्राइब करते हैं कि current sources कैसी light waves submit करते हैं तो students मैंने या दो light waves मनाई है और students आप देख रहे हैं कि दोनो light waves जो है दोनों सेम फेस में हैं जब बीच में लेख करते हैं इनके बीच में धिफेज इफ्रेंस जीडो है गाएं डो स्वीजित पर दो संब्रेंद वन नयां पर जो कोंजी कुटिव कुटिव स्वाइब्न फोन्हां पर पर जो को कॉंजी कुंप्र holiday नों सोनन नंबर प्रेक्वेस क्रोसिंग अप्रेकॉल्ए का नइक्स और स्ट्री सब्सका को तो हम इन दोनों लाइद में कह सकते हैं यह इंका से यहां पर सब कुछ से में जहां यहां पर जो इतना है कि ये फ़ेसे काफि डिसने के बाद पांच किलोमेटर्स किलोमेटर करेंगे बार दोनों दूनों के बीच में तो हम कहेंगे कि यह जो हैं अगर यह इतना पाफ यह मेंन्टेन नहीं कर पाती यह पाट यह सबढ़ रहा है आटेन देग आखाए नहीं बोलेंगे अगर यह पार्ट इसमें इतना ही रहता है तो हम कहेंगे कि यह जो लाइट वेस हैं वह कॉरेंट लाइट वेस हैं तो सुडेंट्स सबसे पहले जो कंडिशन होते हैं इंट्रेफिरेंस प्रोड्यूस करने की दा सौर्सिस मॉस्ट बी कॉरेंट मिस वो जो हम जरूब करने हैं लाइट के वो सेर्फिक्वेंणी ना प्लीचूड अईट्स प्रिकवेंश से हम वेफलेंग और जीरो और कॉंचन प्रत्स वारें जी रूटरोक्त ज्रूव करने चाहिए ये हैं अब हम नेक्श हैं पडिएंगे क्या दो इंडे पर सौर्सिस औफ कि लाए जा सकते हैं किया दो इंडेपेंट सोर्सस ऑफ लाइट इंट्र फेरेंस फिनोमेना शो कर सकते हैं तो आप बजाच चाहिए और दो सेम वाट के सेम ब्रैंड के सेम कमपनी के बलब लेए जैसे मैंने फिलिप के दो बलब लिये साट वाट साट वाट का सिक्षी शिक् एक ह्षर साग से क्रिदेंगे तो उनकी फ्रिक्वेंस से होती है किली ते यह सकता है और current sources of light की सबसे बड़ी condition यही होती है कि current sources of light उनको कहा जाता है जो ऐसी वेफ सम्मिट करें जिनके बीच में constant phase difference हो या फिर जीरो phase difference हो जबकि दो independent sources of light कभी भी ऐसा नहीं कर पाएंगे वो हमेशा इसी light wave समिट करेंगे जिनके बीच में जो phase difference हो लगतार change होता रहेगा तो answer है no two independent sources of light can never be current they can never produce interference fringes अगर आपने दो current sources obtain करने हैं तो उनको आप single source of light से obtain कर सकते हैं और उस single source of light को कहा जाता है parent source जैसा कि यंग यंग्स ने थॉमस यंग्स ने किया था अपने famous experiment यंग्स double slit experiment में उसने क्या किया था students वहाँ पर एक source of light लिया था monochromatic source of light लिया था उसके बाद उसने आगे दो slits लगा दी थी दो slits ऐसी होती है students जिनके बीच में थोड़ा जा gap होता है यह देके बीच में gap है यह जो की equal distance पर थी source of light assay तो student source of light ass क्या करेगा light waves submit करेगा primary वेफ्रेंट सेकंडरी वेफ्रेंट टर्श्री वेफ्रेंट से submit करते करते वो light waves यहां तक पहुंचेंगी और हाइज प्रिंसिपल क्या कहता है first principle की हर एक वेफ्रेंट का हर एक point जो हो नए source का काम करता है तो यह वेफ्रेंट यहां इन दोनों तक पहुंचा अब यहां से इन दोनों इंट्रफेर करें चाहिए वो डिस्ट्रटेवली इंट्रफेर करें तो आपको स्केंट पर इंट्रफेरेंट मिंस डाग और ब्राइट फ्रेंज लिखाए देंगी जो कि आपको के बारे में जिससे हम पोर अच्छा तरीके से बिखें कर सकते हैं पहला है लग मिरद मिरन हम क्या करते हैं एक नेररो सूर्ण लेते हैं और लृड मिरर क्या करता है उस दिखाई देता है उसका पूरी जो फुर्किंग के नाम से उसका मैं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप पढ़ना मत भूलिएगा दूसरा जो बेस्ट मैथ्ट है कोरें करने का वह फ्रैस्टनल बाइप्रिजम उसमें क्या करते हैं एक नेरो सोर्स लेते हैं उससे लाइट फॉल करवाते हैं फ्रैस सब्सक्राइब करते हैं क्या होते हैं और कैसे यह अपना काम करते हैं को बनाने का उन दोनों वीडियो सब्सक्राइब करते हैं क्या सकते हैं क्या दो इंडेपेंट सोर्स चाहिंट सोर्स हो सकते हैं कर नहीं